Everyone, welcome back to our channel. I hope कि आप अपने sst के एग्जाम के लिए बहुत ही अच्छे तरीके से आपने प्रिपरेशन कर रखी है। अभी इसी प्रिपरेशन को एक स्टेप और ऊपर लेकर के जाएंगे, क्योंकि अभी हम लोग करने वाले हैं आपके पूरे सिलेबस का revision, लास्ट मिनट revision करेंगे। इसके अंदर जितने भी आपके इंपॉर्टेंट Topics हैं उनको एक बार हम लोग देख लेंगे कि आप है ना उनको भूलो ना, ठीक है। तो एग्जाम से पहले एक बार कंप्लीट revision हम लोग इस वीडियो के अंदर करने वाले हैं। और टेंशन ना लो यार, जो तुमने पढ़ा है वही आएगा और ज्यादा चिंता ना करो, पेपर ईजी ही होगा, ठीक है। और उसी के साथ में एक बात का ध्यान रखना कि जो चॉइस वाले क्वेश्चन होंगे और वाले क्वेश्चन होंगे ना, उनको ध्यान से पढ़ना कि ऐसा कोई क्वेश्चन ना हो कि आप है ना आधा सॉल्व करो फिर उसके बाद में लगे कि यार आधा आ रहा है आधा नहीं आ रहा, तो ये आपको करना है। फिर सेकंड ये है कि आपको पॉइंट्स के अंदर आंसर लिखना और आंसर को थोड़ा बड़ा दिखाने की कोशिश करना। जैसे कि मैं यहाँ पर आपको दिखाऊंगा लास्ट के अंदर कि मैंने किस तरीके से छोटे छोटे पॉइंट्स को भी बड़ा करके लिखा है, तो वैसे आपको लिखना है जिससे कि आपकी आंसर शीट बहुत ही ज्यादा अच्छी दिखेगी। और उसी के साथ में टेंशन ना लो, जो पढ़ा है वही आएगा और अभी हम लोग रिवाइज कर ही रहे हैं। तो सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट बात आता है वो आता है नेपोलियन कोड, या फिर हम लोग कह सकते हैं सिविल कोड ऑफ 1804 का क्या था। तो हम लोग इसको डिफाइन क्या करते हैं, हम लोग इसको डिफाइन इस तरीके से करते हैं कि नेपोलियन जो destroy the democracy in France की, जो नेपोलियन था उसने डेमोक्रेसी को डिस्ट्रॉय कर दिया था फ्रांस के अंदर, but incorporated the revolutionary principle by the civil code, और उसने ना एक इनकॉर्पोरेट किया गया था रेवोल्यूशनरी कोड को। अब इसके क्या क्या फीचर थे, इसके बाद में सबसे पहला इसका फीचर था कि removed all the privileges based on the birth की बर्थ के बेसिस के ऊपर जितनी भी प्रिविलेजेस थे उनको हटा दिया गया। फिर सेकंड आता है कि abolished the feudal system, feudal system को हटा दिया गया था, and guild system was removed. जो भी सिस्टम है इनके नाम याद रखना और इनको अंडरलाइन कर देना। जैसे कि अभी यहाँ पर ये क्या है, ये है ग्लाइड सिस्टम, तो ग्लाइड सिस्टम का आप अंडरलाइन कर देना, फ्यूडल सिस्टम को आप अंडरलाइन कर देना। और फिर इसके बाद में आता है कि secured by the right of property, और यहाँ पर जो भी राइट टू प्रॉपर्टी है वो सिक्योर कर दिया गया था। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट पॉइंट आता है वो आता है एरिस्टोक्रेसी। एरिस्टोक्रेसी क्या होता है, एरिस्टोक्रेसी को हम लोग डिफाइन करते हैं कि they own the estates and the property in the country side and the town house. इसकी मतलब बेसिकली ये वो क्लास थी जो कि क्या करती थी, जिनके पास में कि ई स्टेट का इनके पास में पूरा पूरा जो ओन करते थे, और उसी के साथ में प्रॉपर्टीज कंट्री साइड्स के अंदर गांवों की प्रॉपर्टीज और टाउन्स के जो हाउसेज हैं वो भी ये ओन करते थे। फिर इसके बाद में कैसे थे, ये स्पोक करते थे फ्रेंच को, एंड इनका जो नंबर था वो था काफी ज्यादा स्मॉल इन नंबर थे, and united by the common way of a life, और ये यूनाइट किससे थे, कॉमन वे ऑफ लाइफ से। देन फिर इसके बाद में नेक्स्ट आता है कि मिडिल क्लास। मिडिल क्लास क्या होती है, मिडिल क्लास में जो है they consist of industrialist, businessman and the professionals. जितने भी प्रोफेशनल्स होते हैं जैसे कि डॉक्टर, इंजीनियर, ये सब लोग मिडिल क्लास के अंदर आते हैं। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है, यहाँ पर एक सबसे इंपॉर्टेंट शख्स है जिसका नाम है ज्यूसेपे माजिनी, ठीक है। ज्यूसेपे माजिनी का जन्म कहाँ हुआ था, जन्म हुआ था 1807 के अंदर हुआ था। और इनके लिए दो चीजें फेमस हैं, ये दो चीजों के लिए फेमस थे। सबसे पहला तो ये है कि यहाँ पर founded the Europe in Bern, Bern में इन्होंने यूरोप को फाउंड किया था, और उसी के साथ में founded the young Italy in Marseilles, Marseilles के अंदर इन्होंने यंग इटली की स्थापना करी, मतलब कि यंग इटली को खोजा था। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है the age of revolution. Age of revolution का जो पीरियड था 1830 से लेकर के 1848 तक था।
अब इस एज ऑफ रिवॉल्यूशन के अंदर क्या होता है कि Belgium broke away from the United Kingdom of Netherland, Netherland से बेल्जियम यहाँ पर हट जाता है, उससे अलग हो जाता है। और उसी के साथ में यहाँ पर जुलाई 1830 के अंदर क्या होता है कि जो Bourbon king of France overthrown and the monarchy was set up. और इसी के अंदर क्या होता है कि 1830 के अंदर जो बॉर्बन किंग थे फ्रांस के, उनको हटा दिया जाता है और उसी के साथ में वहां पर मोनार्की सेटअप होती है। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट जो इंसिडेंट है वो ये होता है कि कंजर्वेटिव ट्राइज टू कंट्रोल। इसी जो एज ऑफ रिवॉल्यूशन है इसके अंदर जो कंजर्वेटिव है उन्होंने लोगों को कंट्रोल करने की कोशिश करी, लेकिन इस टाइम तक लोगों के अंदर देशभक्ति की भावना इतनी आ गई थी कि वो सब लोग यहाँ पर फेल हो गए थे, तो ये नहीं चल पाया। फिर इसके बाद में आता है कि 1845, 1845 के अंदर जो वीवर्स थे सिलिशिया में, इन्होंने रिवोल्ट किया था। किसके अगेंस्ट में रिवोल्ट किया था? कॉन्ट्रैक्टर जो कि सप्लाई कर रहा था इनको रॉ मटेरियल के, उसके अगेंस्ट में यहाँ पर वीवर्स ने फर्स्ट टाइम के ऊपर सिलिशिया के अंदर, सिलिशिया के अंदर क्या किया था, रिवोल्ट किया था। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट डेट है वो है एटीन्थ ऑफ मई 1848 के अंदर जो ज-, जर्मन नेशनल असेंबली थी उस, अ, बनी थी और उसके साथ में क्या हुआ था कि 1831 रिप्रेजेंटेटिव सेलेक्ट किए गए थे। और इसको किसने अपोज किया था? इसको अपोज किया था एरिस्टोक्रेट्स जो थे उन लोगों ने इसको अपोज किया था। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट पॉइंट आता है वो आता है कि hunger, hardship and the revolt, कि यहाँ पर भूखमरी और जो हार्डशिप है ये सब क्यों हुआ था। तो इसके पीछे के कुछ रीजंस है जो कि अगर क्वेश्चन में आए तो आपको लिखना है, तो आप लोग इसको बोलेंगे कि सबसे पहला तो यह कि first half nineteenth Europe population increase, कि सबसे पहली जो, अ, फर्स्ट हाफ नाइनटीन सेंचुरी थी इसके अंदर यूरोप की पॉपुलेशन इंक्रीज हो गई थी। फिर सेकंड आता है कि इसके अंदर जॉब्स जो थी वो रिड्यूस होने लग गई, इस वजह से भी यहाँ पर क्या हो गया, हंगर स्प्रेड होने लग गया, हार्डशिप होने लग गई लोगों को। फिर इसके बाद में आता है राइज ऑफ फूड प्राइसेस हो गया, शॉर्टेज ऑफ फूड हो गया and revolt of a peasants and the weavers. जब ये सब कुछ हो रहा था तो फिर, अ, जो लोग हैं, गांवों के लोग हैं और जो वीवर्स हैं उनके साथ में भी यहाँ पर क्या होने लग गया, एक तरीके से रिवोल्ट उन सभी के बीच में होने लग गया था। फिर इसके बाद में यहाँ पे दो डेट इंपॉर्टेंट है, एक तो है डेट 1861 में, 1861 जो डेट है ये है Victor Emmanuel second was a proclaimed king of a united Italy. Unite, जब इटली यूनाइट हो गया था तो उसके जो किंग थे वो थे यहाँ पर विक्टर इमैनुअल सेकंड। और उसी के साथ में 1871 के अंदर क्या होता है, वो होता है Persian king William one proclaimed king, king emperor of a Germany की जर्मनी के जो किंग थे वो थे विलियम फर्स्ट जो कि एक पर्शियन किंग थे। फिर इसके बाद में नेक्स्ट आता है कि नेशनलिज्म इन इंडिया, कि हमारे इंडिया के अंदर किस तरीके से देशभक्ति आई थी। तो इंडिया के अंदर क्या होता है कि गांधी जी जब इंडिया आते हैं तो उनके जो आप बोल सकते हो उनके टीचर है उनको बोलते हैं कि अगर तुम्हें इंडिया को आजाद करवाना है तो पहले तुम लोगों से मिलो, लोगों के अंदर देशभक्ति की भावना जगाओ। तो यही देशभक्ति की भावना जगाने के लिए गांधी जी ने अलग अलग सत्याग्रह करे थे, वो हम लोग देखेंगे। लेकिन नेशनलिज्म इन इंडिया जब हो रहा था तो उसमें एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट यहां पर यह बनता है कि what are the situation after the first world war. First world war के बाद में इंडिया के अंदर क्या क्या सिचुएशन थी। तो सबसे पहले तो यहां पर forced recruitment from the villages की, विलेजेस के अंदर जैसे कि आर्मी जाती थी, बोलती थी कि 18 प्लस के जितने भी लोग हैं उनको रिक्रूट किया जाता था, जिस वजह से लोग काफी ज्यादा परेशान होते थे। फिर इसके बाद में जब ये सब कुछ हो ही रहा था तो 1918 और 1919 में और 1920 और 21 के अंदर क्रॉप फेलियर हो गया, जिस वजह से फेमिनिज्म हुआ और जिस वजह से मिलियंस ऑफ पीपल्स इस टाइम पे मर गए थे इस कंडीशन में। फिर इसके बाद में इसमें जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर से क्या क्या सिचुएशन हुई थी, जैसे कि इसके अंदर जो एक इंपॉर्टेंट एमसीक्यू बन सकता है वो बन सकता है कि इनकम टैक्स इंक्रीज किया गया था और इसी टाइम के ऊपर इनकम टैक्स को भी इंट्रोड्यूस किया गया था। और इससे क्या हुआ, इससे जैसे कि अगर टैक्स इंट्रोड्यूस करोगे तो बेसिकली किसको प्रॉब्लम होगी, वो होगी कॉमन मैन को। तो यहाँ पर आता है हार्डशिप टू अ कॉमन पीपल। और उसी के साथ में जब ये सिचुएशन हो रही थी तो यहाँ पर क्या होता है कि prices of essential commodities increase, और इसी के साथ में प्राइसेस एसेंशियल कमोडिटीज के भी इंक्रीज होते हैं, जिस वजह से भी लोगों को यहाँ पर परेशानी होने लग गई थी। और फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट पॉइंट आता है वो आता है सत्याग्रह। अब देखो सत्याग्रह का पीछे का लॉजिक क्या था। देखो गांधी जी के पीछे किसके, इसके पीछे की एक फिलॉसफी ये थी कि if the cause is true and struggle is against injustice then no physical force is required. तो गांधी जी का मानना ये था कि अगर आपका कॉज सच्चा है और उसी के साथ में आपका स्ट्रगल इनजस्टिस के खिलाफ है तो आपको फिजिकल फोर्स की जरूरत नहीं है। तो यही यहाँ पे गांधी जी ने फॉलो किया। गांधी जी अलग अलग स्टेट्स में इंडिया के जाते और जो भी लोगों को प्रॉब्लम होती बिना वायलेंस के वहां पर वो सॉल्व करते थे। जैसे कि सबसे पहले उन्होंने विजिट किया था 1917 में चंपारण में, बिहार में विजिट किया था। ये मैप के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है। अब यहां पे क्या होता है, यहां पर इंडिगो प्लांटेशन जो वर्कर्स हैं वो रिवोल्ट करते हैं जो ऑप्रेसिव प्लांटेशन सिस्टम है उसके अगेंस्ट में। तो गांधी जी देखते हैं कि गलत है तो गलत है तो गांधी जी ने उसको गलत ही बोला और उसके अगेंस्ट में रिवोल्ट किया और लोगों को उनका हक दिलवाया था 1917 में चंपारण बिहार में। फिर इसके बाद में क्या होता है, गांधी जी फिर से विजिट करते हैं 1917 में खेड़ा गुजरात में जाते हैं। गुजरात के अंदर यहां पर किसको करते हैं, supports the peasant affected by the plague epidemic. तो यहां पर क्या होता है कि इस टाइम के ऊपर है ना बेसिकली जो क्रॉप है वो फेल हो जाती है और जो यहां पर सरकार है, ब्रिटिश गवर्नमेंट है, वो बोलती है कि आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। तो गांधी जी इन पीजेंट्स के साथ में हेल्प करते हैं इनके और उनको अपनी पावर दिखाते हैं अंग्रेजों को और उनको पूरा पूरा टैक्स रिलैक्सेशन दिलवाते हैं। तो ये जो एक्ट है इससे क्या हुआ कि टैक्स रिलैक्सेशन मिला था खेड़ा के पीजेंट्स को। फिर इसके बाद में एग्जैक्टली चार महीने बाद में एक और सेशन होता है, वो होता है 1918 के अंदर अहमदाबाद गुजरात में ही होता है, जो कि है यहाँ पर कॉटन मिल वर्कर्स का होता है। अब ये बाकी स्टार्टिंग के जो दो है ना, ये है ब्रिटिश गवर्नमेंट के अगेंस्ट में, लेकिन ये जो 1988 वाला है, मतलब कि 1918 वाला है, ये वाला जो है ये है इंडियन जो मिल वर्कर्स हैं उनके अगेंस्ट में है, क्योंकि यहां पर जो कॉटन मिल वर्कर्स हैं उनको है ना इनजस्टिस, उनको है ना वेजेस प्रॉपरली नहीं मिल रही थी और बेसिकली उनका जो बिहेवियर था, जो कि ऑनर्स थे, उनका अच्छा नहीं था। तो इसीलिए ये यहां पर गांधी जी किसके अगेंस्ट कर रहे हैं, इंडियंस के अगेंस्ट ये रिवोल्ट हुआ था। फिर इसके बाद मतलब कि ये वाला सत्याग्रह हुआ था। फिर इसके बाद में आता है रॉलेट एक्ट। रॉलेट एक्ट क्या है भैया? रॉलेट एक्ट एक ऐसा एक्ट है जिसके तहत गवर्नमेंट को एक पावर होती है कि वो कोई भी अगर पॉलिटिकल एक्टिविटी चल रही है तो वो उसको रोक सकती है और उसको प्रिजन के अंदर डाल सकती है दो साल के लिए विदाउट एनी ट्रायल, बिना किसी रीजन के उसको दो साल के लिए जेल में डाल सकती है।
ये एक इनजस्टिस लॉ था, तो गांधी जी ने इसको अपोज किया। अब गांधी जी ने इसको अपनी तरीके से अपोज किया। Gandhi ji opposed in by this law by the national hartal on the sixth of April 1919। और इस लॉ को अपोज करने के लिए उन्होंने सिक्स्थ ऑफ अप्रैल 1919 के अंदर एक नेशनल हड़ताल घोषित कर दी, जो कि एक नॉन वायलेंस थी, जिसके अंदर नॉन वायलेंस रैलीज निकाली गई, नॉन वायलेंस डेमोन्स्ट्रेशन हुआ था। लेकिन जब ये नॉन वायलेंस डेमोन्स्ट्रेशन हो रहा था 6 अप्रैल को, फिर इसके बाद में एक दिन ये सब जब चीजें हो रही थी तो टेंथ ऑफ अप्रैल को क्या होता है कि अमृतसर जो पुलिस है वो फायर कर देती है पीसफुल प्रोसेशन के ऊपर, कि मतलब कि वहां पर ना लोगों के बीच में कोई भी लड़ाइयां वगैरह नहीं थी, फिर भी जो अमृतसर पुलिस है वो वहां पर क्या कर देती है, फायरिंग कर देती है। देन फिर इसके बाद में एक और जब ये सब कुछ हो जाता है तो इससे लोग भड़क जाते हैं। फिर इसके बाद में क्या होता है, थर्टींथ ऑफ अप्रैल 1919 को एक सबसे फेमस इंसिडेंट होता है, जो कि map of point of view से भी इंपॉर्टेंट है, जो कि है हमारे पास में जालियनवाला बाग इंसिडेंट, जो कि लीड करा गया था जनरल डायर के द्वारा। तो यहां पर सिंपल सा होता क्या है कि बहुत सारे लोग इकट्ठा होते हैं, एक पार्क सा होता है जिसके अंदर की बैशाखी बनाने के लिए लोग इकट्ठा होते हैं। तो जब लोग इकट्ठा होते हैं तो ये जो इंफॉर्मेशन है ये ब्रिटिश गवर्नमेंट को जाती है कि यहाँ पर लोग बेसिकली एक तरीके से आप बोल सकते हो कि हम जो डेमोन्स्ट्रेट भी कर रहे थे या फिर आप लोग बोल सकते हो कि हड़ताल वगैरह भी कर रहे थे और इसके साथ में अपना फेस्टिवल भी सेलिब्रेट कर रहे थे। तो ये बात ब्रिटिश गवर्नमेंट को पता लगी, तो ब्रिटिश गवर्नमेंट ने यहाँ पर जो कमांड दी वो दी जनरल डायर को। जनरल डायर ने आकर के क्या किया कि वहां पर जितने भी लोग थे उनके ऊपर ओपन फायर करवा दिया था। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है पॉइंट वो आता है हमारे पास में खिलाफत मूवमेंट। देखो खिलाफत मूवमेंट क्यों स्टार्ट हुआ था ये जानो सबसे पहले। देखो होता क्या है कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जो एंड होता है वो होता है डिफीट ऑफ ऑटमन, जो कि ऑटमन क्या है, ये है किंग है, किसके हैं, टर्की के। अब उसी के साथ में यहाँ पर जो ऑटमन है, यहाँ पर एक इनके हारने के बाद में एक रूमर फैलने लग जाता है, rumours of a disrespect the Khalifa. यहाँ पर एक रूमर फैलने लग जाता है कि जो खलीफा है उनकी डिसरेस्पेक्ट होगी। अब ये खलीफा क्या है, खलीफा बेसिकली मुस्लिम कम्युनिटी होती है, उनके जो स्पिरिचुअल हेड होते हैं वो होते हैं। अब लोगों के बीच में ये धारणाएं जाने लग गई कि उनके ना जो खलीफा है उनकी डिसरेस्पेक्ट हो गई, तो जिस वजह से क्या हुआ कि ये प्रोटेस्ट करने लग गए कि जो एक तरीके से है ना हमारे खलीफा के साथ में कोई भी किसी भी तरीके का जो है आप लोग डिसरेस्पेक्ट नहीं कर सकते। तो ये प्रोटेस्ट हुआ जिसको कि नाम दिया गया खिलाफत मूवमेंट। अब जब ये खिलाफत मूवमेंट हो रहा था तो ये पूरे पूरे वर्ल्ड के अंदर हो रहा था, और ये कब से लेकर के कब तक हुआ था, 1919 से लेकर के 1924 तक हुआ था। और इसी के साथ में जो इंडिया है, ठीक है, अभी इंडिया के अंदर भी ये होगा, तो इंडिया के अंदर कौन इसको लीड कर रहा था, तो इन इंडिया मार्च 1919 में एट बॉम्बे खिलाफत कमेटी फॉर्म करी गई थी। किसके द्वारा करी गई थी, मोहम्मद अली और शौकत अली ने मिलकर के खिलाफत कमेटी को बनाया था बॉम्बे में। ठीक है, ये आपको याद रखना मार्च 1919 में। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट। तो यहां पर देखिए नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट क्यों चलाया गया।
तो बेसिकली गांधी जी का मानना यह था कि हमारे ऊपर जो ब्रिटिश राज कर रहे हैं वो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम लोग इनके साथ में कॉर्पोरेट कर रहे हैं। अगर हम इनके साथ में कॉर्पोरेट करना बंद कर देंगे तो इनका जो पूरा पूरा एम्पायर है वो कॉलेप्स हो जाएगा। तो यही यहाँ पर गांधी जी ने इस नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट में किया। तो इसमें क्या होता है कि नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट के अंदर चार चीजें बात आपको याद रखनी है। सबसे पहले तो यहाँ पर क्या होता है कि सरेंडर ऑफ जितने भी गवर्नमेंट टाइटल्स हैं उनको सरेंडर कर दिया गया, बायकॉट ऑफ सिविल सर्विसेज और आर्मी, पुलिस और गवर्नमेंट स्कूल्स और कोर्ट वगैरह को सबको बायकॉट कर दिया गया। जितनी भी गवर्नमेंट फैसिलिटीज थी उनको यूज में नहीं लिया गया जो कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ऑफर कर रही थी। फिर इसके बाद में टाउन्स के अंदर किस तरीके से नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट स्प्रेड हो रहा था, तो हम लोग इसके अंदर कहेंगे कि student left the school, students ने क्या किया कि अपने स्कूल और कॉलेजेस को छोड़ दिया, जो लॉयर्स थे उन्होंने अपनी प्रैक्टिसेस को गिव अप कर दिया, टीचर्स ने रिजाइन कर दिया था, और उसी के साथ में यहाँ पर काउंसिल इलेक्शंस थे उनको भी बायकॉट कर दिया गया था, और जो फॉरेन क्लोथ्स था उनको क्या करा गया था, बॉन फायर के अंदर जलाया गया था। तो ये सब चीजें हो रही थी टाउन के अंदर। तो यहां पे टाउन में इस तरीके से हुआ था। अब ये जो नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट है ये फेल हो जाता है। अब ये फेल क्यों होता है, इसके पीछे की लिमिटेशंस इसकी हैं। सबसे पहली लिमिटेशन तो यह है कि जो खादी है वो काफी ज्यादा एक एक्सपेंसिव कपड़ा है, जिस वजह से गरीब जो लोग हैं वो इसको अफोर्ड नहीं कर पाते। तो ये एक इसका सबसे बड़ा रीजन था। दूसरा रीजन आता है कि नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट है वो सिटीज के अंदर काफी ज्यादा स्लो था। एंड यहां पर आता है कि absence of the other institution, कि यहां पर इंडिया के अंदर अदर इंस्टीट्यूशन नहीं थे, सिर्फ और सिर्फ ब्रिटिश इंस्टीट्यूशन थे। तो जिस वजह से क्या होता है कि टीचर्स और जो स्टूडेंट्स हैं वो वापस से ज्वाइन कर रहे थे, और जो लॉयर्स हैं वो भी अपने प्रैक्टिस को ज्वाइन बैक कर लेते हैं क्योंकि उनके पास में कोई भी अल्टरनेटिव नहीं है। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है कि जो हमारा नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट है इसको कब कॉल ऑफ किया गया था, इसको कब बंद किया गया था। तो इसको बंद किया गया था चोरा चोरी में यूपी में। होता क्या है कि एक पीसफुल डेमोन्स्ट्रेशन होता है जो कि बाजार के अंदर होता है। ये बात याद रखना कि बाजार के अंदर एक पीसफुल डेमोन्स्ट्रेशन होता है जो कि कन्वर्ट हो जाता है एक वायलेंट क्लैश के बीच में, जो कि पुलिस के और लोगों के बीच में होता है, जिसके अंदर की जो जितनी भी प्रॉपर्टीज है, गवर्नमेंट प्रॉपर्टीज हैं, उनको क्या किया जाता है, डिस्ट्रॉय किया जाता है। अब जब ये बात गांधी जी को पता लगती है तो गांधी जी का यहाँ पर दिल टूट जाता है कि यार मैं तो नॉन वायलेंस के ऊपर चलने वाला हूं और ये वायलेंस हो गया। तो इसीलिए गांधी जी ने यहाँ पर नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट को खत्म कर दिया था। और अभी ये जब मूवमेंट हो रहा था तो इसके अंदर क्या होता है कि बहुत सारे लाखों लोगों को, मतलब कि हजारों लोगों को क्या कर दिया जाता है, बंद कर दिया जाता है, क्योंकि गवर्नमेंट खुद ही ये चाहती थी कि ये गलती करें और इनको जेल के अंदर डाल दिया जाए। तो यही होता है यहाँ पे। फिर इसके बाद में गांधी जी हार तो मानने वाले नहीं थे, तो गांधी जी ने क्या किया, इसके बाद में जो नेक्स्ट लॉन्च किया वो किया इसका बाप, जो कि है सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट। बेसिकली इसमें क्या था कि इसमें है ना इनको एक लॉ ब्रेक करना था, कोई भी एक लॉ था उसको ब्रेक करना था। इसमें ये जो फर्स्ट लॉ ब्रेक करने वाले थे वो थे सॉल्ट लॉ को करने वाले थे। ऐसा इसलिए था क्योंकि जो सॉल्ट है ये एक एसेंशियल कमोडिटी है और इसके ऊपर टैक्स नहीं होना चाहिए और ये इसकी जो प्राइसेस हैं वो भी कम होनी चाहिए। तो ये सब बातें नहीं मानी, तो इसीलिए यहाँ पर इन्होंने सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट को रिलीज किया था। तो ये क्या होता है कि कब आता है, after calling of a non cooperation movement को बंद करने के बाद में ये स्टार्ट होता है।
इसके अंदर क्या होता है कि कॉलोनियल लॉज वर ब्रोकन, जितने भी कॉलोनियल लॉज थे उनको ब्रेक किया जाता है एंड फॉरेन क्लोथ्स को बायकॉट किया जाता है, टैक्स को पे नहीं किया जाता और उसी के साथ में जो लिक्विड शॉप्स हैं उनको पिकेट कर दिया जाता है। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आती है वो आती है गांधी जी की फेमस मार्च, जो कि होती है सॉल्ट मार्च या फिर आप दांडी मार्च बोल सकते हो, जो कि बेसिकली थी breaking of a salt law. Salt law को ब्रेक करने के लिए था, क्योंकि यहां पर जो जनरल इरविन था उसको गांधी जी ने ग्यारह डिमांड कही थी कि आप ग्यारह मार्च से पहले कर दो, और उसने एक भी डिमांड फुलफिल नहीं की। तो गांधी जी ने फिर यहां पर दांडी मार्च जो है उसको स्टार्ट किया था। कब स्टार्ट किया था? ट्वेल्थ ऑफ मार्च नाइनटीन थर्टी को, क्योंकि देखो ग्यारह मार्च तक को जो जनरल इरविन था, लॉर्ड इरविन, उसको टाइम दे दिया था कि भैया ये ग्यारह डिमांड है इनको फुलफिल कर दो ग्यारह मार्च तक। नहीं किया उसने, तो गांधी जी ने बारह मार्च को ये स्टार्ट किया साबरमती से और इसको एंड किया था सिक्स्थ ऑफ अप्रैल नाइनटीन थर्टी को दांडी में। और दांडी में इन्होंने क्या किया था, एंड किया था बाय मेकिंग द सॉल्ट। और इसी के साथ में इसके अंदर अठहत्तर वॉलंटियर्स इंक्लूड थे, दो सौ चालीस माइल्स की टोटल था और उसी के साथ में सॉल्ट लॉ को ब्रेक करा गया था by manufacturing it from sea water. Then फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है सिल्क रूट। सिल्क रूट क्या होता है? पिछली बार मैंने एक वीडियो डाली थी तो मैं भावना में बह करके स्किल बोल दिया था, तो उसके लिए सॉरी। तो यहां पर आता है सिल्क रूट। तो सिल्क रूट क्या होता है कि Silk Route points the importance of a west bounded Chinese cargo along this route. की भैया सिंपल सा ये जो वेस्ट बाउंडेड चाइनीज कार्गो होते हैं इनके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रूट होता है। ये ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, इसमें इंपॉर्टेंट जो है वो है आपके पास में कॉर्न लॉ इंपॉर्टेंट है। तो देखो कॉर्न लॉ क्या बोलता है, basically the law allowing the government, जो कि यूके की गवर्नमेंट है, to restrict the import of a corn and this is known as corn law. कि भैया सिंपल सी बात यह है कि गवर्नमेंट को इंपोर्ट करने से, कॉर्न को इंपोर्ट करने से अगर जो लॉ बैन कर रहा है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, वो बोलते हैं कॉर्न लॉ। अब इसी के बाद में क्या आता है कि after this law food prices becomes too high due to the industrialist and the peoples become unhappy. अब जैसे कि इंपोर्ट हो नहीं रहा है तो जिस वजह से क्या होगा कि डिमांड फुलफिल नहीं हो रही, तो यहां पे प्राइस इंक्रीज होता है, जिस वजह से जो इंडस्ट्रियलिस्ट है और जो कॉमन पीपल्स है वो अनहैप्पी हो जाते हैं। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट पॉइंट आता है वो आता है कि इंडियन ट्रेड एंड कॉलोनिज्म की इंडियन ट्रेड और कॉलोनिज्म का क्या रिलेशन होता है। तो सिंपल सी बात यहाँ पर यह है कि cotton from India exported to Europe, की इंडिया से कॉटन को एक्सपोर्ट किया जाता है यूरोप में। अब यहाँ पर एक जो इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको याद रखना वो रखना है ट्रेड सरप्लस का। ट्रेड सरप्लस का मतलब ये है कि the value of a British export to India, की जो ब्रिटिश एक्सपोर्ट करते हैं इंडिया में was a much higher than the value of a British import from the India. भैया जो ब्रिटिशर्स जो एक्सपोर्ट करते थे इंडिया को और वहीं पर ही जो इंडिया से इंपोर्ट करते थे वो काफी ज्यादा लोअर होता था और जो एक्सपोर्ट करते थे उसकी वैल्यू काफी ज्यादा हाई होती। तो इसी टर्म को कहा जाता है, वो कहा जाता है ट्रेड सरप्लस विद इंडिया, जो कि ब्रिटेन ने इंडिया के साथ में खेला था। देन फिर इसके बाद में एक इंपॉर्टेंट लोकेशन आती वो आती है ब्रिटन वुड। ब्रिटन वुड क्या है? ब्रिटन वुड एक नेम है होटल का यूएसए के अंदर, बेसिकली जिसके अंदर की कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसमें स्टैब्लिश किया गया था इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड को, आईएमएफ यहां पे स्टैब्लिश हुआ था। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है हमारे पास में वो ये आता है कि why industrialist refer the hand labour over the machines की मशीन्स के बजाय लोग जो हैं, जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे वो हैंड लेबर को क्यों प्रेफर कर रहे थे। तो देखो होता क्या है कि इस टाइम के ऊपर क्या होता है कि जो लोग हैं वो गांवों से सिटी की तरफ मूव करते हैं। जब वो गांवों से सिटी की तरफ मूव करते हैं ना, तो उनके पास में जैसे कि मान लो कि आपको ना रिक्वायरमेंट है 10 लोगों की और आपके पास में 100 लोग आ जाएंगे, तो आप अगर उनको 1000 रुपए दे रहे थे तो आप बोलोगे कि मेरे को 50 रुपए में वो काम, मतलब कि 500 रुपए में काम करवाना है। तो यही यहाँ पे होता है कि लोग बहुत सारे होते हैं लेकिन उनको काम देने के लिए कम होता है, तो चीप लेबर यहां पर अवेलेबल होती है। तो इसके पीछे के चार मेन रीजन है जिस वजह से क्या होता है कि इंडस्ट्रियलिस्ट हैंड लेबर को प्रेफर करते हैं मशीन से। सबसे पहला रीजन तो यह कि expensive new technology, new technology है वो काफी ज्यादा एक्सपेंसिव है, उसको अफोर्ड नहीं कर पा रहे थे, उनके लिए खर्चा ज्यादा था। सेकंड आता है कि उसका कॉस्टियर रिपेयर है, अगर गलत हो जाते या फिर कुछ भी गलती हो जाती तो उसकी रिपेयर बहुत ही ज्यादा हाई पड़ती है। फिर इसके बाद में आता है कि availability of a cheap labour, cheap labour available है क्योंकि जो टाउन मतलब कि कंट्री साइड से जो लोग हैं सिटीज की तरफ मूव करे थे in search of employment. Then फिर आता है कि range of the products by the hand labour are, मतलब कि यहाँ पे सिंपल सा कहने का मतलब ये है कि अगर आप एक मशीन खरीदते हो तो उससे एक ही तरीके के प्रोडक्ट बनाते हो और एज कंपेयर टू कि हैंड लेबर से आप तीन चार तरीके के प्रोडक्ट बनवा सकते हो। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट है वो है हमारे पास में एक पेंटिंग है, पेंटिंग जिसका नाम है वो डॉन ऑफ अ सेंचुरी। अब डॉन ऑफ अ सेंचुरी किसको ने ड्रॉ किया था, इसको किया था ई टी पॉल ने 1900 में ड्रॉ किया था। अब ये कैसा फिगर है, it is a goddess like figure and she is a angel of a progress. भैया सिंपल सा आप ये देखेंगे कि जो गॉडेस लाइक फिगर है, मतलब कि देवी के जैसा इनका फिगर है, जो कि इनके पीछे के क्या है साइंस है, यहाँ पर किस किस के हैं कि रेलवे का साइन है, प्रिंटिंग प्रेस का साइन है, कैमरा का साइन है, मशीन्स का साइन है, जो कि बेसिकली यहाँ पर ये बता रही है कि आप है ना एक तरीके से आप ये बोल सकते हो कि प्रगति की देवी है। ठीक है, हिंदी के अंदर समझ गए कि डॉन ऑफ ए सेंचुरी क्या है कि goddess like a figure and she is the angel of a progress, की एक एंजल है प्रोग्रेस की। फिर इसके बाद में नेक्स्ट आता है कि जो मतलब कि industrial production in India increases, कि ये थोड़ा मैंने गलत लिख दिया तो इसको ध्यान से देखना कि इंडिया के अंदर जो है कि जो इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन है वो कैसे इंक्रीज हुआ था। तो इसके अंदर इंक्रीज होने का सबसे पहला रीजन था कि decline of a Manchester import due to the war. War हो रहा था तो वॉर की वजह से मैनचेस्टर जो इंपोर्ट है वो इंडिया के अंदर नहीं हो पा रहा था। एंड सेकंड आता है कि demand of a Indian mills, Indian mills की डिमांड इंक्रीज होने लग गई थी। क्यों? क्योंकि जितनी भी ब्रिटिशर्स मिल थी वो किस में बिजी थी, वॉर की जो रिक्वायरमेंट थी उनको फुलफिल करने में बिजी थी, तो इसीलिए यहाँ पर जो इंडियन मिल्स थी उनकी एक तरीके से आप बोल सकते हो कि डिमांड इंक्रीज होने लग गई। देन फिर आता है कि demand for the Indian army factory called upon the war need, की भैया सिंपल सा इंडियन आर्मी के लिए क्या चाहिए था, मतलब कि आप सिंपल सा बोल सकते हो कि आर्मी के लिए यूनिफॉर्म वगैरह चाहिए होते, तो यूनिफॉर्म वगैरह चाहिए होते थे फैक्ट्री में बंदे, तो फैक्ट्री को यहाँ पर बनाया गया था, फैक्ट्री के लिए कॉल किया गया था कि इंडियन फैक्ट्रीज को कॉल किया जाए। फिर इसके बाद में आता है कि न्यू फैक्ट्रीज को सेटअप किया गया था, और जैसे कि आपको जैसे कि क्या होता है कि बहुत सारी एकदम से डिमांड आ जाती है। वॉर टाइम के ऊपर क्या होता है कि बहुत सारी यूनिफॉर्म की रिक्वायरमेंट होती है, कैनवास की रिक्वायरमेंट होती है, टेंट की रिक्वायरमेंट होती है, ये सब चीज़ें फुलफिल होती हैं एक फैक्ट्री में। तो यहाँ पर क्या होता है कि इसको फुलफिल करने के लिए नई फैक्ट्रीज को सेटअप किया जाता है, पुरानी जो फैक्ट्रीज हैं उनके अंदर लेबर से ओवर वर्क करवाया जाता है। और फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट पॉइंट आता है हमारे पास में वो आता है कि प्रिंट इन चाइना, कि चाइना है, चाइना एक वन ऑफ द जो, अ, मतलब कि स्टार्टिंग के अंदर जो प्रिंटिंग थी वो सिर्फ और सिर्फ चाइना के पास में थी इन द सिक्सटीन्थ ऑफ सेंचुरी। देखिए ध्यान से देखिए कि in the sixteenth of century China was a one country of a producing the printed matter on a large scale, initially text book only for the examination of a civil services. कि भैया सिंपल सा चाइना है, चाइना के पास में प्रिंटिंग की टेक्नोलॉजी थी, पहली कंट्री थी सिक्सटीन सेंचुरी के अंदर जिसके पास में ये था, और ये किसके लिए था, सिविल सर्विसेज के एग्जामिनेशन के लिए टेक्स्ट बुक लिखी जाती थी। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है कि प्रिंट इन यूरोप, यूरोप के अंदर किस तरीके से प्रिंट आया था। तो यहां पर याद रखना कि इलेवेंथ ऑफ सेंचुरी में Chinese paper reached the Europe through the silk route, silk route के थ्रू यूरोप में आता है इलेवेंथ ऑफ सेंचुरी में। और फिर इसके बाद में जो 1295 है, यहां पर मार्को पोलो क्या करते हैं कि great explorer introduce a wood block printing in Italy. और इसी के साथ में 1295 के अंदर जो मार्को पोलो हैं जो कि ग्रेट एक्सप्लोरर है वो इंट्रोड्यूस करते हैं वुड ब्लॉकिंग प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी को इटली में। और फिर इसके बाद में आता है कि print and the role of children की किस तरीके से बच्चों का मतलब क्या बोल सकते हो कि जैसे प्रिंट आया तो बच्चों का उसमें क्या योगदान था या फिर बच्चों की वजह से क्या इफेक्ट हुआ था प्रिंटिंग में। तो सबसे पहले हम लोग बोलेंगे कि प्राइमरी एजुकेशन कंपलसरी हो गई थी, जिस वजह से बुक्स जो हैं उन्होंने फ्लड कर दिया था मार्केट को, बच्चों को पढ़ने के लिए बुक ही चाहिए थी, तो एकदम से उनकी डिमांड इंक्रीज होगी। अब जब डिमांड इंक्रीज हो गई है तो क्या होता है कि text book for the childrens are the heavy task for the publisher and the many houses are establish. कि भैया बेसिकली जो बच्चों की टेक्स्ट बुक बनाना है वो एक बहुत ही बड़ा टास्क था, किसके लिए था, वो था एक पब्लिशर के लिए। तो यहाँ पर क्या होता है कि बहुत सारे हाउसेस को सेटअप किया जाता है कि उनकी डिमांड्स को फुलफिल किया जा सके। फिर इसके बाद में जो वुमेन्स है, वुमेन्स के लिए भी बुकें लिखी जाती है। वुमेन्स के लिए कैसी बुकें लिखी जाती है, एटिकेट्स की और हाउस कीपिंग की बुक्स वुमेन्स के लिए लिखी जाती हैं। और यहाँ पर दो फेमस ऑथर के नाम, मतलब कि नॉवेलिस्ट के नाम है जेन ऑस्टिन के और जॉर्ज इलॉइट के, जो कि एक फेमस नॉन नॉवेलिस्ट हैं। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट टॉपिक आता है वो आता है Indian manuscripts before the age of print. तो देखो इंडिया एक ऐसी कंट्री था, हमारे इंडिया के ऊपर हमें प्राउड होना चाहिए, क्योंकि हमारे इंडिया में जब लोग लिखना पढ़ना नहीं जानते थे ना, जब हमारे पास में सारे के सारे वेद थे, ठीक है, सारे के सारे वेद हमारे पास में लिखे हुए थे जब दुनिया लिखना पढ़ना नहीं जानती थी, इतने ज़्यादा हम लोग एडवांस थे। तो देखिए यहाँ पर क्या होता है कि इंडिया के अंदर manuscripts before the age of printing कैसे आता है कि इंडिया के अंदर rich tradition of hand written manuscripts in the Sanskrit, Arabic और पर्शियन के अंदर इंडिया के अंदर आपको हैंड रिटन मैन्यूस्क्रिप्ट्स मिलेंगे। अभी किसके ऊपर लिखी जाती थी, are copied on the palm leaves, palm leaves के ऊपर इनको कॉपी किया जाता।
अब इसके बाद में नेक्स्ट जो पॉइंट आता है वो आता है कि on the basis of exhaustibility दो तरीके के रिसोर्सेज होते हैं, एक होते हैं रिन्यूएबल और एक होते हैं नॉन रिन्यूएबल, ये आपको याद रखना है। अब इसके बाद में जो नेक्स्ट पॉइंट है जहां से कि एग्जाम के अंदर बहुत बार क्वेश्चन आता है वो आता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट को हम लोग डिफाइन करते हैं कि development in the present without damaging the environment and should not compromise the needs of a future generation. मतलब कि डेवलपमेंट तो हो लेकिन जो इन्वायरमेंट है उसको भी नुकसान हो और उसी के साथ में जो फ्यूचर जनरेशन है उसकी नीड्स को देखते हुए डेवलपमेंट होना चाहिए। फिर इसके बाद में नेक्स्ट जो आता है वो आता है एजेंडा 21। एजेंडा 21 क्या है? It is the declaration signed by the world leader in 1992 में होता है at the UNCED which takes place at the Rio de Janeiro के अंदर होता है। सिंपल सा एक एजेंडा होता है जो कि साइन किया जाता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए। इसका एम होता है aim of achieving the sustainable development. Then फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट पॉइंट आता है वो आता है कि what are the causes of a land degradation. Land जो है हमारी डिग्रेड क्यों होती जा रही है, तो इसके पीछे का सबसे पहला रीजन है कि ओवर ग्रेजिंग, सेकंड रीजन है ओवर इरिगेशन, थर्ड रीजन है कि mining sites used for the excavation, कि जो माइनिंग साइट्स है उनको एक्सकवेशन के लिए यूज में लिया जाता है। फिर नेक्स्ट आता है कि इंडस्ट्रियल इफ्लुएंट्स की जो इंडस्ट्री से रिलेटेड जो वेस्ट होता है वो भी इसका एक सबसे बड़ा रीजन है। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आती है हमारे पास में टाइप्स ऑफ सॉइल आती हैं, तो इनको देखो मैंने अलग अलग पॉइंट्स में लिखा हुआ है तो ये ध्यान से देखना। तो इसके अंदर हम लोग इसको क्या कहेंगे, सबसे फर्स्ट हम लोग बोलेंगे कि जो एलुवियल सॉइल है इसमें कौन से एलिमेंट होते हैं, मतलब कि क्या क्या इसके अंदर आपको मिनरल्स मिलते हैं। तो इसके अंदर आपको मिलेंगे consist of a potash, lime and phosphoric आपको मिलेगा। और उसी के साथ में किसके लिए यूजफुल होती है, किसकी खेती की जाती है, शुगर केन की, पैडी की, वीट की, पल्सेस और क्रॉप्स की यहाँ पे इसमें खेती होती है। और ये कहाँ पे पाई जाती है, नॉर्दर्न प्लेन्स में पाई जाती है जो कि पार्ट्स ऑफ गुजरात और राजस्थान है। फिर इसके बाद में नेक्स्ट आती है ब्लैक सॉइल। ब्लैक सॉइल की खास बात यह है, खास बात यह है कि rich in the soil nutrient such as the calcium carbonate, magnesium and the potash के अंदर काफी ज्यादा इसके अंदर रिच अमाउंट में होता है। और उसी के साथ में एक्सट्रीमली फाइन क्ले पार्टिकल्स होते हैं जो कि मॉइस्चर को काफी अच्छे से होल्ड करके रखती है। ये इसकी खास बात है कि एक ऐसी सॉइल है जो कि फाइन क्ले पार्टिकल्स होते हैं लेकिन इसके साथ में एक मॉइस्चर को भी होल्ड करके रख सकती है। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है red and yellow soil. Red and yellow soil क्या होते हैं कि it develops on the crystalline igneous rock in a area of a low rainfall. कि भैया सिंपल से वहां पर होती है, एक इग्नस रॉक के अंदर ही होती है जहां पर कि लो रेनफॉल होता है उस एरिया के अंदर ये ज्यादा देखने को मिलती है। And southern and the eastern part of a Deccan plateau, parts of मतलब कि कहां पर मिलती है, मिलती है साउदर्न और eastern parts of a Deccan plateau हो गया और पार्ट्स ऑफ छत्तीसगढ़ हो गया, उड़ीसा में आपको देखने को मिलेगी। फिर इसके बाद में आता है लेटराइट सॉइल। लेटराइट सॉइल वहां पे मिलती है जहां पर कि हैवी रेनफॉल होता है और हाई टेम्परेचर होता है, वहां पे आपको देखने को मिलती है। और बेसिकली मिलती है कर्नाटक में, केरल में, तमिलनाडु में, मध्य प्रदेश में। किस तरीके की सॉइल मिलती है, वो मिलती है लेटराइट सॉइल मिलती है।
फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है एराइड सॉइल। एराइड सॉइल क्या होता है? Basically it is a sandy in a texture and saline in a nature, कि भैया सैंडी होती है टेक्सचर के अंदर, रेगिस्तान की जमीन ही होती है। Due to the dry climate and the high temperature की वजह से इसकी ऐसी सिचुएशन हो जाती है और ये हमें देखने को मिलती है डेजर्ट में, जो कि है राजस्थान के अंदर। देन फिर इसके बाद में नेक्स्ट आता है, नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास में आते हैं कि अलग अलग तरीके की स्पीसीज क्या क्या होती हैं। तो सबसे पहले आते हैं इंडेंजर्ड स्पीसीज। इंडेंजर्ड स्पीसीज वो होती हैं जो कि डेंजर ऑफ एक्सटिंक्शन होती हैं, कि मतलब कि वो खत्म होने वाली हैं, अभी कुछ प्रेजेंट है लेकिन वो इस कगार के ऊपर हैं कि वो खत्म हो सकते हैं अगर हमने उनको कंजर्व नहीं किया तो। अब इसका एग्जाम्पल है यहाँ पर वो है ब्लैक बक हो गया, इंडियन वाइल्ड डैश हो गया। ये किसका एग्जाम्पल है? इंडेंजर्ड स्पीसीज की, कि ये स्पीसीज खत्म होने वाली हैं, कि अभी ये डेंजर के अंदर हैं। फिर इसके बाद में आते हुए आते हैं वनरेबल स्पीसीज। वनरेबल स्पीसीज वो होती है कि population decline to a such a level that likely to become endangered, कि भैया उनकी पॉपुलेशन इतनी ज्यादा कम हो चुकी है कि वो इंडेंजर्ड कैटेगरी के अंदर आने वाली है। जैसे कि यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर है ब्लू शिप हो गया, एशियाटिक एलिफेंट हो गया, ये दो इसके एग्जाम्पल हैं। देन फिर इसके बाद में आता है एंडेमिक स्पीसीज। एंडेमिक स्पीसीज थोड़ा ध्यान याद रखना है, ये एग्जाम के अंदर पूछा जा सकता है। तो ये क्या ध्यान रखोगे, एंडेमिक स्पीसीज वो होती हैं that only found in a some particular areas usually isolated by nature और द बायोलॉजिकल बैरियर। सिंपल से एक ऐसे एरिया के अंदर मिलती है जहां पे कि एक पर्टिकुलर एरिया होगा, जैसे कि जो निकोबार पिजन है वो सिर्फ और सिर्फ निकोबार के अंदर मिलेगा, और जो मिथुन है वो आंध्र प्रदेश में ही मिलेगा और कहीं पे भी नहीं मिलेगा। तो ऐसी स्पीसीज जो कि पर्टिकुलरली एक एरिया के अंदर मिलती है उसको हम लोग कहते हैं एंडेमिक स्पीसीज। फिर इसके बाद में आती है कि एक्सटिंक्ट स्पीसीज क्या होती हैं। एक्सटिंक्ट स्पीसीज वो होती हैं जो कि स्पीसीज खत्म हो चुके हैं, कि वो अर्थ के ऊपर एग्जिस्ट ही नहीं करती हैं। जैसे कि आप इसको बोल सकते हैं कि not found in the area they found और ऑन एन एंटायर अर्थ, के भैया जहां पर वो मिलती थी वहां पर नहीं है और पूरी धरती के ऊपर भी नहीं है। तो ऐसे स्पीसीज को बोलते हैं हम लोग एक्सटिंक्ट स्पीसीज। जैसे कि पिंक हेड डक है इसका एक एग्जाम्पल की, जो कि यहाँ पर खत्म हो चुकी है पूरी तरीके से। फिर इसके बाद में नेक्स्ट आता है कि what are the causes of a flora and fauna, की फ्लोरा एंड फना के क्या क्या कॉजेज हैं। तो इसका कॉज है यहाँ पर एग्रीकल्चरल एक्सपेंशन। जैसे जैसे एग्रीकल्चर एक्सपेंशन हो रहा है वैसे वैसे फॉरेस्ट वगैरह कम हो रहे हैं, तो जिस वजह से फ्लोरा एंड फना यहाँ पे इफेक्ट होता है। देन फिर आता है माइनिंग। माइनिंग एक इसका सबसे बड़ा रीजन है। देन फिर इसके बाद में लार्ज स्केल डेवलपमेंट रिसोर्सेज जो हैं वो भी एक इसका सबसे बड़ा रीजन है कि जिस तरीके से हम लोग डेवलपमेंट करते जा रहे हैं उसी तरीके से जो फ्लोरा और फना है वो भी यहाँ पे खत्म होते जा रहे हैं। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट पॉइंट है कि unequal access to the resources, जो रिच है उनके पास में ज़्यादा रिसोर्सेज का एक्सेस है और वहीं पर ही जो पुअर है उनके पास में उतना एक्सेस नहीं है रिसोर्सेज का। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है कि क्रॉपिंग सीजन क्या क्या है इंडिया के अंदर, ये इससे रिलेटेड एमसीक्यू क्वेश्चन में आएगा और तुम देखते खुश हो जाओगे। तो देखो इसके अंदर सबसे पहले आता है रबी क्रॉप। रबी क्रॉप को कब स्वॉन किया जाता है? स्वॉन इन अक्टूबर से लेकर के दिसंबर तक इसको स्वॉन करते हैं और उसी के साथ में हार्वेस्टिंग का जो टाइम होता है वो होता है अप्रैल से जून तक का इसका हार्वेस्टिंग का टाइम होता है। इसके एग्जाम्पल यहाँ पर वेट हो गया, पी हो गया, ग्राम हो गया, मस्टर्ड वगैरह, ये सब जो है ये होती है रबी क्रॉप्स। और वहीं पर ये जो खरीफ क्रॉप्स होती हैं इनको कहां पर किया जाता है? जब मानसून आता है ना ऑनसेट ऑफ अ मानसून जो कि सीजन होगा मई जुलाई के अंदर इनको क्या किया जाएगा, इनको बोया जाएगा और फिर उसके बाद में हार्वेस्ट इन द सितंबर और अक्टूबर के अंदर इनको हार्वेस्ट किया जाता है। इनके एग्जाम्पल हो गया यहाँ पर पैडी हो गया, ज्वार हो गया, बाजरा हो गया, मूंग हो गया और इसके अलावा भी बहुत सारी होती हैं जिनको कि यहाँ पे क्या किया जाता है, उड़द वगैरह भी यहाँ पे इसमें इंक्लूड होती हैं। फिर इसके बाद में जैसे कि अगर मान लो कि इन सीजन के बीच में कुछ टाइम रहता है तो इन सीजन के बीच में जो क्रॉप्स होती हैं उनको हम लोग बोलते हैं जायद क्रॉप्स। अब जायद क्रॉप्स क्या होती हैं कि रबी और खरीफ के बीच का टाइम होता है जो कि मार्च से जून तक का टाइम होता है। इसमें जैसे कि वाटरमेलन हो गया, फूडर क्रॉप्स हो गई जो कि बेसिकली गाय भैंसों के लिए जो होती है ना, मतलब कि उनके चारा वो हो गया, और उसी के साथ में ककुम्बर वगैरह ये सब इस सीजन के अंदर बनते हैं। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है राइस। अब राइस से रिलेटेड मैंने चार पॉइंट लिखे हुए हैं तो चार पॉइंट ध्यान से देखो। सबसे पहला पॉइंट यहाँ पर है कि it is the second largest producer है इंडिया, सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है चाइना के बाद में। फिर सेकंड पॉइंट आता है कि staple from the food crop की ये एक स्टेपल फूड क्रॉप है। और फिर इसके बाद में नेक्स्ट आता है कि it need the high rainfall, इसके लिए हाई रेनफॉल चाहिए होता है अप्रॉक्सीमेटली 100 सेंटीमीटर का, और हाई टेम्परेचर चाहिए होता है इसको ग्रो करने के लिए 25 डिग्री सेल्सियस का। अब ये मेजरली कहां पर पाया जाता है, डब्ल्यूबी का मतलब है वेस्ट बंगाल में, बिहार में, छत्तीसगढ़ में, उड़ीसा में, यूपी में और तमिलनाडु के अंदर। एक बात बताऊं, अगर आपको मान लो कि आ जाए कि राइस कौन से स्टेट के अंदर और आप भूल जाते हो तो आप एक नाम याद रखना, वो याद रखना यूपी, क्योंकि बहुत सारे ऐसे हैं जिनके अंदर की मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट के अंदर यूपी आता है। तो हो सकता है कि आपका तुक्का सही हो जाए, इसलिए बता रहा हूं कि अगर भूल जाओ तो आपको क्या करना है, यूपी को मार्क करके आ जाना है। देन फिर इसके बाद में आता है वेट। वेट मतलब गेहूं। गेहूं क्या होती है, it is the main food crop in the north and the north western part of a country. North और नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट है वहां पर ये मेन फूड क्रॉप है। आप देखोगे कि यहाँ पर रोटियां वगैरह ज्यादा बनती है, चपाती वगैरह ज्यादा बनती है एज कंपेयर टू अगर हम साउथ में जाते हैं तो साउथ के अंदर लोग चावल खाना ज्यादा प्रेफर करते हैं। फिर इसके बाद में इसके लिए जो रेनफॉल की रिक्वायरमेंट होती है वो होती है 50 से 75 सेंटीमीटर की रिक्वायरमेंट होती है। इसके टू ग्रोइंग जोन्स हैं, एक तो हो गया गंगा सतलुज वाला और दूसरा है कि ब्लैक सॉइल रीजन है डिक्कन वाला। ब्लैक सॉइल में भी ये काफी ज्यादा अच्छे से ग्रो करती है। देन फिर इसके बाद में इसके मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट कौन से हैं, यूपी हो गया, एमपी हो गया, हरियाणा हो गया, पंजाब हो गया और राजस्थान हो गया, मतलब ऊपर वाले नॉर्थ वाले हैं ना जितने भी वो सब होते हैं यहाँ पे। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है मेज। अब देखिए मेज क्या होता है, ये होता है मक्का, और मक्का को दोनों तरीके से काम में लिया जाता है, एक तो फूड भी होता है और उसी के साथ में फूडर की तरह भी इसको यूज में लेते हैं हम लोग। अब ये कहां पर होता है, it grow well in the old alluvial soil. Old alluvial soil के अंदर ये अच्छे तरीके से ग्रो होता है। इसके लिए टेम्परेचर की मतलब की रिक्वायरमेंट होती है 21 डिग्री सेल्सियस से 27 डिग्री सेल्सियस की। और मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट है यहाँ पर यूपी हो गया, एमपी हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया और कर्नाटका हो गया। तो देख रहे हो सभी के अंदर मेजर प्रोड्यूसिंग स्टेट के अंदर यूपी आ रहा है।
देन फिर इसके बाद में आती बात है सबसिस्टेंस फार्मिंग। अब देखो सबसिस्टेंस फार्मिंग से रिलेटेड पांच पॉइंट है जो कि आपको याद रखना है। सबसे पहला तो ये कि practice on the small patch of land, के एक स्मॉल पैच ऑफ लैंड के ऊपर इसको प्रैक्टिस किया जाता है एंड लेबर इंटेंसिव फार्मिंग होती है। Use of a primitive tools, यहाँ पर परमिटिव टूल्स का यूज किया जाता है। एंड उसी के साथ में dependent on a monsoon, monsoon के ऊपर ये फार्मिंग डिपेंड होती है। एंड को इसको कहा जाता है स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर भी इसको हम लोग कहते हैं। कि ये एग्जाम के अंदर आ सकता है कि what we call the subsistence farming, तो आपको पता होना चाहिए स्लैश एंड बर्न एग्रीकल्चर इसको हम लोग कहते हैं। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है मिनरल्स। अब देखिए मिनरल्स से रिलेटेड आपको बातें याद रखनी, कितने तरीके के होते हैं इनका क्लासिफिकेशन। एक होता है मेटेलिक, एक होता है नॉन मेटेलिक, एक होता है एनर्जी मिनरल्स। अब देखिए एनर्जी मिनरल सिंपल है जिससे कि हमें एनर्जी मिलती है, जैसे कि कोल से हमें मिलती है, पेट्रोलियम गैस वगैरह से हमें ये सब एनर्जी मिलती है, जिससे कि बेसिकली हम हमारी जो भी बेसिक नीड्स है उसको फुलफिल करने के लिए या फिर इलेक्ट्रिसिटी वगैरह जनरेट करने के लिए हमें एनर्जी चाहिए होती है, तो वो किससे मिलती है, एनर्जी मिनरल से। और इसी के साथ में जो नॉन मेटल्स होते हैं, जैसे कि नॉन मेटेलिक होते हैं, माइका हो गया, सॉल्ट हो गया, सल्फर हो गया, लाइमस्टोन हो गया, ये सब है नॉन मेटेलिक। अब मेटेलिक के अंदर तीन तरीके के होते हैं, एक होते हैं फेरस जिनके अंदर की आयरन ओर आता है, निकल आता है, कोबाल्ट आता है, और दूसरे होते हैं यहाँ पर हमारे पास में नॉन फेरस जिसके अंदर की कॉपर, लेड और टेन आता है। और उसी के साथ में लास्ट में आता है प्रीशियस मेटल, जो कि काफी ज्यादा आपको पता ही है, गोल्ड हो गया, चांदी हो गया, ये सब आता है प्रीशियस मेटल में। अब इसमें इंपॉर्टेंट जो है वो है हमारे पास में आयरन ओर। आयरन ओर के अंदर दो तरीके के होते हैं, एक होता है मैग्नेटाइट। मैग्नेटाइट जो होता है it is the finest iron ore with the very high content of iron, इसके अंदर 70% तक आयरन कंटेंट प्रेजेंट होता है। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है, मैं थोड़ा सा आगे कर लेता हूं इसको। देन फिर इसके बाद में जो आता है वो आता है हेमेटाइट। हेमेटाइट क्या होता है, hematite is industrial iron ore होता है with the lower content of iron ore than the magnetite. Magnetite से कम इसके अंदर आयरन ओर होता है, 50 से 60% तक का इसमें आयरन ओर होता है। देन फिर इसके बाद में इसके मेजर बेल्ट कौन से कौन से, एक तो हो गया उड़ीसा झारखंड वाला हो गया, महाराष्ट्र गोवा वाला हो गया, और इसी के साथ में दुर्ग बस्तर चंद्रपुर वाला जो बेल्ट है ये इसके मेजर बेल्ट है जहां पर कि आयरन ओर पाया जाता है। फिर इसके बाद में नेक्स्ट आता है कॉपर। अब देखिए कॉपर को हम लोग कहां पे यूज में लेते हैं, कॉपर को हम लोग यूज में लेते हैं जहां पे कि हमें जैसे कि इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस होती है ना, इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस के अंदर हम लोग कॉपर को लेते हैं। क्यों लेते हैं? क्योंकि कॉपर एक मेलिएबल है, डक्टाइल है और गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, इसीलिए इसको मेनली यूज में लिया जाता है manufacturing of electrical devices and the electrical wires. फिर इसके बाद में कहां पर पाया जाता है, वो पाया जाता है बालघाट माइंस एमपी में और खेतड़ी में राजस्थान में पाया जाता है। और फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है हमारे पास में कि why the conservation of a minerals, कि हमें जो मिनरल्स हैं उनको क्यों कंजर्व करना चाहिए। तो हम लोग इसको डिफाइन करते हैं, इसको डिफाइन करेंगे कि formation takes place the millions of year. सबसे पहला तो रीजन ये है कि इनकी फॉर्मेशन के अंदर ना लाखों करोड़ों साल लगते हैं।
फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है कि finite in nature and non renewable, ये है एक फाइनाइट है नेचर के अंदर और ये रिन्यू नहीं हो सकते हैं। अगर एक बार खत्म हो गए तो फिर उसके बाद में आप देखते रहो और फिर उसके बाद में हमारी जो नेक्स्ट जनरेशन है वो बोलेगी कि आप तो हमारे लिए कुछ छोड़ करके ही नहीं गए, तो इसलिए यहाँ पर एक इसका सबसे बड़ा रीजन है। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट रीजन है वो है कि rate of consumption is a higher than the rate of replacement. मतलब कि सिंपल सा कहने का यह है कि आप हम जिस रेट से कंज्यूम कर रहे हैं उस रेट से फॉर्म नहीं हो रहा, हम इसे ज़्यादा जल्दी कंज्यूम करते जा रहे हैं। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है कि they have to be preserve for the future generation. चौथा रीजन यहां पर यह है कि आपको है ना फ्यूचर जनरेशन के लिए इनको प्रिजर्व करने की जरूरत है, फ्यूचर जनरेशन को भी इन रिसोर्सेज की जरूरत होगी। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है conventional and the non conventional energy resources. तो कन्वेंशनल जो होते हैं इनके अंदर हमारे पास में आते हैं फायरवुड हो गया, कोयला हो गया, पेट्रोलियम हो गया, नेचुरल गैस हो गया, ये सब हम आते हैं हमारे कन्वेंशनल में। और वहीं पर ही जो नॉन कन्वेंशनल होता है उसके अंदर आती है विंड एनर्जी हो गया, सोलर एनर्जी हो गया, टाइडल एनर्जी हो गया, बायोथर्मल और जो है हमारे पास में बायोथर्मल नहीं बायोगैस और जो जियोथर्मल है ये आती हैं हमारे पास में किसमें, नॉन कन्वेंशनल के अंदर। बेसिकली ये वो एनर्जी है जिससे कि हमारे इन्वायरमेंट को ज़्यादा हानि नहीं होती है। अब इसके बाद में जो कोल है, कोल क्या है, coal is an the basically raw material for the iron and the steel industry के लिए रॉ मटेरियल है। अब ये चार तरीके के होते हैं, इसमें सबसे पहला आता हुआ आता है एंथ्रेसाइट। एंथ्रेसाइट कैसा होता है, ये होता है हाईएस्ट क्वालिटी ऑफ कोल होता है जिसके अंदर की 80% से भी ज्यादा कार्बन प्रेजेंट होता है। फिर इसके बाद में आता हुआ आता है बिटुमिनस कोल होता है जो कि कमर्शियल यूज में लिया जाता है जिसके अंदर के 60 से 80% ऑफ कार्बन प्रेजेंट होता है। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है लिग्नाइट कोल जो कि होता है लो ग्रेड ब्राउन कोल होता है, जिसको कि यहां पर आप बोल सकते हो कि इसके अंदर बहुत ही कम कार्बन कंटेंट होता है। फिर इसके बाद में सबसे बैड क्वालिटी आती है जो क्या आती है यहाँ पर पीट कोल की, जिसके अंदर के लो कार्बन कंटेंट होता है with the high moisture content, इसके अंदर मॉइस्चर का कंटेंट सबसे ज्यादा होता है और ये जो है ये स्मोक के साथ में बर्न करता है। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आती है वो आती है हमारे पास में ways to conserve energy resources की। हमारी जो एनर्जी रिसोर्सेज हैं हम इनको किस तरीके से कंजर्व कर सकते हैं, इसके लिए चार पॉइंट हैं। सबसे पहला पॉइंट यह है कि use of a public transport, क्या पब्लिक ट्रांसपोर्ट को यूज करो इंस्टेड ऑफ इंडिविजुअल व्हीकल्स के जाने की जगह पर आप बस के अंदर ट्रैवल करो जिससे कि जो रिसोर्सेज हैं वो बचेंगे। फिर सेकंड आता है हमारे पास में कि स्विचिंग ऑफ इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज, जब भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज काम में नहीं आ रही हैं तो उनको बंद कर दीजिए। देन फिर इसके बाद में use of a non conventional energy resources and जो हमारे कन्वेंशनल एनर्जी रिसोर्सेज हैं उनकी जगह पर आप नॉन कन्वेंशनल को यूज कीजिए, सोलर को यूज कीजिए, विंड को यूज कीजिए और जो टाइडल एनर्जी है इन सभी को यूज में लेना है। फिर इसके बाद में नेक्स्ट आता है कि आपको पावर सेविंग डिवाइसेस को यूज में लेना है जिससे कि जो ज्यादा पावर वेस्ट ना हो। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है वो ये आता है कि why the maximum concentration of iron and the steel industry in a Chota Nagpur region की छोटा नागपुर जो रीजन है इसके अंदर जो आयरन और स्टील इंडस्ट्रीज की इतनी ज़्यादा कंसंट्रेशन क्यों है, तो इसके पीछे के तीन कारण है। सबसे पहला कारण तो ये कि low cost of iron और इसके अंदर आयरन और बड़ी ही आसानी से बड़ी ही सस्ते में मिल जाता है और आयरन और स्टील इंडस्ट्री के लिए सबसे बेसिक रिक्वायरमेंट है ये। देन फिर इसके बाद में आता है इसका सेकंड पॉइंट जो कि है यहाँ पर high grade raw material in a proximity, और फिर इसी के साथ में आता है चीप लेबर भी यहाँ पे इसमें अवेलेबल होती है, जिस वजह से मैक्सिमम इंडस्ट्रीज आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगी। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है industrial pollution and the environmental degradation. तो यहाँ पर एक बात आपको याद रखनी है, वो ये याद रखनी है कि जो वाटर पॉल्यूशन है ना, ये बहुत बार पूछा जा चुका है तो इसको ध्यान से देखेंगे। लेकिन एयर पॉल्यूशन क्या होता है? Air pollution is caused by the presence of a high portion of a sulphur dioxide and the carbon monoxide की वजह से एयर पॉल्यूशन होता है जो कि इंडस्ट्रीज से निकलती है। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है वाटर पॉल्यूशन। वाटर पॉल्यूशन कैसे होता है कि organic and the inorganic untreated industrial waste are discharge into the river, कि जो रिवर्स है उनके अंदर अन जो आप में ना बिना कोई ट्रीटमेंट के सीधा अगर उनके अंदर डाल दोगे तो वो गंदी होती है, तो यही होता है वाटर पॉल्यूशन, जो कि है यहाँ पर कौन सी कौन सी इंडस्ट्रीज इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, डाइंग हो गया, पेट्रोलियम रिफाइनरीज हो गया, ये सबसे ज़्यादा इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है वाटर पॉल्यूशन के लिए। देन फिर इसके बाद में यहाँ पर आता है कि how to control environmental degradation, कि हम एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन को किस तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहला जो आता है हमारे पास में वो आता है कि minimising the use of a water, कि आप वाटर को यूज में बहुत ही कम लेने लग जाओ, रिसाइकलिंग के ऊपर ज्यादा फोकस कीजिए। सेकंड आता है कि रेन वाटर हार्वेस्टिंग आपको करनी चाहिए। फिर थर्ड आता है कि जनरेटर विद अ साइलेंसर, जैसे कि जो नॉइस पॉल्यूशन है वो कम हो, लोगों को प्रॉब्लम कम हो। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट पॉइंट आता है वो आता है कि treating the hot water and the effluents before releasing to the river और अ पॉन्ड, कि जब कभी भी आप कोई भी इंडस्ट्रियल वेस्ट है या फिर इंडस्ट्रियल वेस्ट वाटर है जो कि आप रिवर में कर रहे हो, उससे पहले उसका एक प्रॉपर ट्रीटमेंट होना चाहिए। फिर इसके बाद में आता है कि fitting the smoke stacks to the factories, की स्मोक स्टैक्स को फिट किया जाना चाहिए फैक्ट्री से, जिससे कि जो भी हमारी स्मोक है वो रिलीज ना हो और एनवायरनमेंट को कोई भी नुकसान ना हो। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है रेलवेज। रेलवेज क्या होती हैं, तो देखो रेलवेज से रिलेटेड आपको सबसे पहले एक बात याद रखनी है कि जो फर्स्ट रेलवे थी वो थी 1853 में मुंबई से थाने तक थी। अब इसके अंदर आपको पांच चीजें याद रखनी है। सबसे पहला तो यहाँ पर आता है कि it is the principal mode of transportation for the goods and the passenger in India. ये बेसिकली प्रिंसिपल मोड है एक लॉन्ग डिस्टेंस के लिए, यहां पर इसमें ऐड कर लेना इन अ लॉन्ग डिस्टेंस। और इंडियन रेलवेज के कितने सारे स्टेशन है ये आप देखिए कि 7133 यहाँ पर स्टेशन है और उसी के साथ में 64,460 किलोमीटर्स का इसका रूट है। अगर याद नहीं हो रहा है तो इसको छोड़ सकते हो। फिर इसके बाद यहाँ पर आता है कि थ्री टाइप्स ऑफ गेज यहाँ पर होते हैं, ब्रॉड होता है, मीटर होता है और नैरो गेज जिसमें होते हैं जो कि पूरे पूरे नेटवर्क में होता है। फिर इसके बाद में आता है कि it is a cheap mode of transport as compare to road से लॉन्ग डिस्टेंस के ऊपर आपको काफी ज्यादा कंफर्टेबल होता है और आप आराम से यहाँ पर लॉन्ग डिस्टेंस में ट्रेवल कर सकते हैं।
फिर इसके बाद में नेक्स्ट आता है कि इसके लिए कुछ चैलेंजेस भी होते हैं या फिर ड्रॉबैक भी है रेलवेज के। तो सबसे पहले यहाँ पर है कि इनिशियल कॉस्ट इसकी काफी ज्यादा हाई है। सेकंड है कि यहाँ पर difficult to lay in the mountain, mountain region के अंदर इनको जो ले डाउन है वो इनका काफी ज्यादा मुश्किल हो जाता है। And many passenger without ticket travel करते हैं, जिस वजह से रेलवेज को लॉस होता है। और उसी के साथ में डीले ऑफ ट्रेन की डीले ऑफ ट्रेन भी होता है, लोग जो हैं वो लेट भी हो जाते हैं, ट्रेन लेट भी हो जाती हैं। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है हमारे पास में फिफ्थ इसका रीजन है वो ये है कि landslide and the sinking of a railway track की यहाँ पर लैंडस्लाइड हो जाती है तो पूरा पूरा रेलवे बंद हो जाता है। आप बोल सकते हो कि जैसे कि वो जो रूट है वो यहाँ पर खराब हो जाता है। फिर इसके बाद में आता है कि requires the construction of a bridge over the rivers in the northern and the eastern India. Northern और ईस्टर्न इंडिया के अंदर काफी सारी यहाँ पर नदियां हैं, तो इसीलिए यहाँ पर ब्रिज को बनाने की भी काफी ज्यादा जरूरत पड़ती है। देन फिर इसके बाद में आते हैं रोडवेज। रोडवेज के एडवांटेज क्या है? रोडवेज के एडवांटेज है कि लो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट होती है एज कंपेयर टू रेलवेज या फिर किसी भी मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन के। सेकंड आता है कि ideal to travel over short distance के, अगर आपको शॉर्ट डिस्टेंस के ऊपर जाना है, पाँच छह किलोमीटर जाना हो तो आप रोड से जाओगे, ट्रेन से आप नहीं जाएंगे। फिर सेकंड आता है कि provide a link to other the mode of transport की ऐसा तो है नहीं कि अगर आपको एयरपोर्ट पे जाना है तो आप है ना सीधा घर से जाओगे और एयरपोर्ट के ऊपर पहुंच जाओगे, तो आप रोड को यूज करोगे। तो हर एक मोड को यहाँ पर ये लिंक करने का काम करती है and basically door to door service आपको प्रोवाइड करवाती है। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है कि link the market industries and the consumer. Market industries और कंज्यूमर को भी ये लिंक करते हैं, जैसे कि गांवों को शहरों से लिंक करती है और बेसिकली जो इंडस्ट्रीज होती हैं उनको मार्केट से लिंक करती है। ये सब काम रोड से ही होता है। अब इसके बाद में इसके डिसएडवांटेज में सबसे पहला तो यहाँ पर है अनमेंटेन्ड रोड, रोड को मेंटेन नहीं किया जाता, टूटी फूटी रोड होती है जिस वजह से बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आती है। उसी के साथ में disrespect of a traffic rules, traffic rules की यहाँ पर रेस्पेक्ट नहीं की जाती है, लोग समझते नहीं है, ट्रैफिक रूल्स को फॉलो नहीं करते हैं। एयर पॉल्यूशन होता है इससे and accident increases due to the traffic and the rush. Rush की वजह से काफी सारे एक्सीडेंट हो जाते हैं और ट्रैफिक की वजह से जो लोग हैं वो डिले भी हो जाते हैं। अब इसके बाद में इसमें जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो यहाँ पर गोल्डन क्वाड्रिलेटरल का, जो कि हमारे पास में टोटल एरिया है, इसका मतलब कि टोटल जो रूट है वो है 5846 किलोमीटर का इसका रूट है और बेसिकली ये कवर करता है दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई और मुंबई को। सिक्स लेन का सुपर हाईवे है। याद रखना गोल्डन क्वाड्रिलेटरल चार जो जगह है वहां से आते हैं, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई और उसी के साथ में मुंबई है। इनको मिलाकर के जो टोटल डिस्टेंस है वो है 5846 किलोमीटर। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन आप ध्यान में रखिएगा दो तरीके के होते हैं, एक होता है मास कम्युनिकेशन। मास कम्युनिकेशन के अंदर क्या होता है कि बेसिकली आप जो इंफॉर्मेशन है उसको एक्सचेंज कर रहे हो बहुत ही ज्यादा लार्ज स्केल ऑफ पीपल से। जैसे कि रेडियो है, रेडियो को लाखों लोग सुनते हैं। जैसे कि हमारा यूट्यूब है, यूट्यूब के ऊपर आप लाखों बच्चे पढ़ते हो, तो ये क्या हो गया, ये हो गया mass communication. TV, newspaper, cinema, ये सब होते हैं मास कम्युनिकेशन में। फिर इसके बाद में आता है पर्सनल कम्युनिकेशन। पर्सनल कम्युनिकेशन क्या होता है, बेसिकली ये होता है कि exchange of information between the two peoples, कि दो लोगों के बीच में ही एक्सचेंज ऑफ इंफॉर्मेशन होता है। जैसे कि अगर मैं आपको फोन करूं तो हाँ, आपके और मेरे बीच में ही तो बात होगी और कोई नहीं सुनेगा, लेकिन वहीं पर ही जो मास कम्युनिकेशन है उसके अंदर लाखों लोग आपकी बात सुनते हैं।
फिर इसके बाद में नेक्स्ट आता है जैसे कि पर्सनल कम्युनिकेशन हो गया, लेटर हो गया, टेलीफोन हो गया, फैक्स वगैरह, ये सब कुछ होता है। फिर इसके बाद में जो अगला पॉइंट आता है वो आता है total income of a country, कि टोटल इनकम क्या रहेगी। तो बेसिकली टोटल इनकम का सिंपल सा फॉर्मूला है कि sum of the all the income of all the resident in a country, कि जो भी जितनी भी इनकम कमा रहे सभी की इनकम आप यहाँ पे जोड़ दीजिए। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है पर कैपिटा इनकम और एवरेज इनकम। अब देखिए पर कैपिटा इनकम अगर आपको निकालने तो total income of a country जो कि सभी की आप ऐड करेंगे डिवाइडेड बाय में total population of a country, पूरी पूरी पॉपुलेशन से आप उसको डिवाइड करेंगे, फिर चाहे से वो कमाते हो या फिर वो बेरोजगार हो तो उनकी भी पॉपुलेशन यहाँ पे ऐड होती है। और उसी के साथ में एक बात याद रखना कि जो पर कैपिटा इनकम है do not give the actual situation because the small group of people having the higher income. अब बेसिकली अगर आप एवरेज यहाँ पर निकालना चाहोगे ना, एवरेज इनकम आपने निकाली तो आप बोलोगे कि सभी की एवरेज इनकम इतनी होगी, तो ऐसा नहीं होता है। ऐसा इसलिए नहीं होता है क्योंकि इंडिया के अंदर कुछ जो ग्रुप ऑफ पीपल्स हैं उनकी अलग और बहुत ही ज़्यादा सैलरी होती है, जिस वजह से क्या होता है कि यहाँ पर उनकी इनकम यहाँ पर हम लोग सीधा नहीं निकाल पाते। मतलब कि आप ये बोलो कि यार ये एक फैक्टर नहीं है जिससे कि हम लोग सीधा कैलकुलेट कर पाए, तो इसीलिए और फैक्टर आते हैं यहाँ पर। एक आता है यहाँ पर इन्फेंट मोरालिटी रेट, जिसको कि हम लोग बोलते हैं I M R. ये डिफाइन करता है कि number of the childrens die before one year in a portion to the thousand live children, कि एक हजार बच्चों पर कितने बच्चे मरे एक साल से पहले पहले। फिर इसके बाद में आता है net attendance ratio. Net attendance ratio होता है कि नंबर ऑफ द चिल्ड्रंस जो कि फोर्टीन से लेकर के फिफ्टीन का एज ग्रुप है, attending the school as the percentage of a total number of student of the age group of fourteen से फिफ्टीन तक, कि यहां पर टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट जो कि अटेंड कर रहे हैं उस स्कूल को डिवाइडेड बाय में परसेंटेज किसका होता है, परसेंटेज उसका होता है कि जो कि यहां पर आ, मतलब कि टोटल नंबर ऑफ उस एज ग्रुप के लोग हैं। फिर इसके बाद में नेक्स्ट आता है बीएमआई ट्वेंटी ट्वेंटी के अंदर एक क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसका फॉर्मूला याद रखना वो ये है कि वेट केजीज के अंदर होता है, हाइट का स्क्वायर होता है मीटर में। अगर 18.5 से कम है तो अंडर नरिश्ड है, 18.5 से 25 तक है तो नॉर्मल है, और उसी के साथ में 25 से अगर ज्यादा है तो ये जो सिचुएशन है ये है ओवरवेट की। फिर इसके बाद में सस्टेनेबल डेवलपमेंट तो हम लोग एक बार देख ही चुके हैं। देन फिर इसके बाद में जो जरूरी आता है वो आता है प्राइमरी सेक्टर। प्राइमरी सेक्टर क्या होता है कि प्राइमरी सेक्टर के अंदर क्या होता है कि good produced by the exploiting the natural resources. Natural resources के थ्रू ही यहाँ पर गुड्स को प्रोड्यूस किया जाता है, जैसे कि एग्रीकल्चर हो गया। एग्रीकल्चर के अंदर हम लोग खुद से नहीं करते, हम लोग सिर्फ और सिर्फ खेती करते हैं। फिशिंग हो गया, डायरी हो गया, तो मतलब मतलब डायरी नहीं डेयरी। तो यहाँ पर क्या होता है कि हम लोग क्या कर रहे हैं कि हम लोग नेचर को यूज कर रहे हैं जिससे कि हम लोग गुड्स को जनरेट कर रहे हैं। फिर इसके बाद में आता है सेकेंडरी सेक्टर। सेकेंडरी सेक्टर के अंदर क्या होता है कि these are the activities in which the natural product are changed into the other form through the manufacturing. Manufacturing करके आप किसी एक प्रोडक्ट से एक दूसरा प्रोडक्ट बना रहे हो, प्राइमरी से आप एक नई चीज को मैन्युफैक्चर कर रहे हो तो उसको हम लोग बोलते हैं सेकेंडरी सेक्टर। इसको हम लोग इंडस्ट्रियल सेक्टर भी कहते हैं। जैसे कि मिल्क से आप क्या बना रहे हो, आइसक्रीम बना रहे हो, कॉटन से आप बना रहे हो क्लोथ, तो क्या कर रहे हो आप यहाँ पर कुछ ना कुछ एक नया मैन्युफैक्चर कर रहे हो प्राइमरी सेक्टर से। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है टर्शरी सेक्टर। टर्शरी सेक्टर क्या होता है, basically they do not produce any goods but they provide services, कि ये एक ऐसा सेक्टर होता है जिससे कि कोई भी गुड्स वगैरह जनरेट नहीं होते, बेसिकली सर्विस प्रोवाइड करता है। जैसे कि यहाँ पर हम लोग इसको सर्विस सेक्टर भी कहते हैं, जैसे कि ट्रांसपोर्टेशन हो गया, बैंकिंग हो गया, एजुकेशन हो गया, ये सब जो चीजें हैं ये क्या है, ये है सर्विस। तो कि एक हमारे एक सोसाइटी को क्या करनी है, एक सर्विस प्रोवाइड कर रही हैं। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है वो आता है जीडीपी। जीडीपी क्या है हमारे पास में, वो है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है। जीडीपी होता क्या है, जीडीपी को हम लोग डिफाइन क्या करते हैं, जीडीपी को हम लोग बोलेंगे कि GDP is a value of all the final goods and the services produce within a country during a particular year. कि भैया जितने भी हमारे इंडिया मतलब कि जितने भी हम लोगों ने गुड्स प्रोड्यूस किए पूरे साल भर के अंदर, उसका जो सम है वो होता है जीडीपी। और इसी के साथ में टोटल जीडीपी क्या होती है, GDP of a primary plus secondary plus tertiary, तीनों का मिला करके यहां पर हम निकालते हैं। और ये जो कैलकुलेट होती है ये होती है सेंट्रल गवर्नमेंट मिनिस्ट्री से। देन फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है कि किस तरीके से जो है कि हम ज़्यादा इंप्लॉयमेंट को जनरेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट पॉइंट ये है कि जो गवर्नमेंट है अप्लाई द मतलब कि जो सप्लाई कर सकती है चीप लोन्स को फार्मर से, जिससे कि वो फार्मिंग करके अपना पेट भर सकें। फिर सेकंड आता है कि government can invest the money in the transportation and the construction that will create an employment for the labour and the taxi driver. कि ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू पैसा इन्वेस्ट करके जो टैक्सी ड्राइवर है और लेबर है उनके लिए एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो सकती है। और जो गवर्नमेंट है वो इंडस्ट्रीज को लोकेट कर सकते हैं रूरल एरियाज में, जिससे कि उनको एम्प्लॉयमेंट मिल सके। फिर इसके बाद में आता है कि government can construct the more school so that the teacher can appoint will create employment. कि भैया जो गवर्नमेंट है वो स्कूल्स को बना सकती है जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा टीचर को एम्प्लॉयमेंट मिलेगा। फिर इसके बाद में जो नेक्स्ट आता है कि if the tourism sector can be improved will create a more than 35 lakh job. अगर यहाँ पर जो है हमारे पास में टूरिज्म सेक्टर को हम लोग इंप्रूव करेंगे तो यहाँ पर 35 लाख से ज़्यादा जॉब मिलती है। And all the very best, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। एंड अच्छे से पेपर को करके आना, चिंता ना लो, बहुत ही आसान पेपर आएगा।